किसी की हथेली में ट्रैवलिंग लाइन आकर के लक लाइन और लाइफ लाइन को कट करते हुए दिखाई दे, ये साइन बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। ये यात्रा से होने वाले नुकसान के बारे में बताता है। अब ये नुकसान कितना बड़ा होगा ये पूरी तरह से इस साइन के ऊपर डिपेंड करता है। ये साइन जितना स्ट्रांग आपकी हथेली में बनेगा, आपका नुकसान ये उतना ही बड़ा देगा। आपकी हथेली में बनने वाला ये साइन मेजर लॉस को शो कर रहा है, क्योंकि ये लक लाइन और लाइफ लाइन दोनों को कट कर रहा है। ये लॉस किस तरह का होगा इसको बताते हैं। जैसे आप यात्रा करके कहीं पर गए, आपका कोई बेशकीमती सामान चोरी हो गया, या फिर ट्रैवलिंग के दौरान आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, या फिर आपका मेजर एक्सीडेंट हो गया, तो ये साइन कुल मिलाकर के बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ये साइन अच्छा नहीं है, ये मेजर लॉस को शो कर रहा है। इसके बावजूद आपकी लाइफ के ऊपर इसका साइड इफेक्ट ना के बराबर होगा, क्योंकि एक ट्रैवलिंग लाइन जहां लॉस को शो करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो वहीं दूसरी ट्रैवलिंग लाइन बेनिफिट को बता रही है और दोनों के मिलने का पॉइंट एक ही है। अब यहाँ क्या होगा, लॉस होते होते रह जाएगा। जैसे सामान आपका चोरी हो गया और विद इन अ वीक और विद इन अ मंथ वो सामान आपको वापस मिल गया। आप कहीं जा रहे हैं, आपको ऐसा लगा कि बस अब एक्सीडेंट होने वाला है, अब मेरी ज़िंदगी ख़त्म, और वहाँ कुछ मिरेकल हो गया और आप सेव हो गए। तो यहाँ जो भी इवेंट होगा आप सेव हो जाएंगे, आपका लॉस ना के बराबर जाएगा, लेकिन वो इवेंट आपको पूरी ज़िंदगी याद रहेगा, ये भी तय है। तो या तो इसका असर ख़त्म हो गया होगा या आगे आपको ये फेस करना पड़ सकता है, अगर अभी तक इस तरह का कोई इवेंट आपने फेस नहीं किया है तो। याद रखिएगा, वो हमेशा आपको मोमेंट याद रहेगा, पूरी ज़िंदगी याद रहेगा, क्योंकि छोटा नहीं होगा वो इवेंट, बहुत बड़ा होगा। हाँ, यहाँ ये भी होगा कि आपकी आस्था ईश्वर के ऊपर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि उस वक्त इंसान को एहसास होता है कि कुछ तो है जो इस दुनिया का संचालन कर रही है, कोई तो है जिसने मुझे सेव किया है। ये तो फील होगा ही आपको। और यहाँ से आप ब्रह्मांड की ऊर्जाओं के प्रति समर्पण बढ़ा देंगे, यानी आपके मन में ईश्वर के प्रति आस्था इस इवेंट के बाद से और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। आपकी हथेली में यात्रा से नुकसान के दो साइन हैं, एक मेजर है जहां आप सेव होते हुए दिखाई दे रहे हैं और दूसरा माइनर है। ये थोड़ा बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं, जैसे हल्का सा चोट लग जाना, मामूली से सामान का चोरी हो जाना, थोड़ी बहुत तबीयत खराब होना, इसको बता रहा है। तो मेजर लॉस नहीं है, जहां था वहां ईश्वर ने आपको सेव किया है।
दो यात्राएँ इतनी अच्छी होंगी जहाँ जिस उम्मीद के साथ आप उस यात्रा पर जाएँगे उससे ज़्यादा बेनिफिट आपको वो यात्रा देते हुए दिखाई दे रही है। यदि किसी की विवाह रेखा इस शेप में हो, वो हार्ट लाइन की तरफ देख रही हो, लाइफ पार्टनर डोमिनेटिंग मिलता है, पॉजिटिव मिलता है, बहुत ज़्यादा प्यार करने वाला, हद से ज़्यादा प्यार करने वाला लाइफ पार्टनर होता है और कहीं ना कहीं वो आपको किसी के भी साथ शेयर नहीं कर सकता, आपके खुद की फैमिली के साथ भी नहीं। अगर ये अपनी वाइफ से ज़्यादा टाइम अपनी माँ को दे तो शायद उनको ये भी बर्दाश्त नहीं होगा। तो कभी-कभी क्या होता है कि हद से ज़्यादा प्यार भी आपको जहर लगने लग जाता है, ये वाली बात होती है। <clears throat> माइंड लाइन आपकी बता रही है कि वक्त के साथ आपकी आस्था ईश्वर के ऊपर बढ़ने लगेगी और आज जैसे जैसे उम्र आपकी बढ़ती जाएगी आप स्पिरिचुअल होते चले जाएंगे। साथ ही माइंड लाइन पर बनने वाला ये प्रेशर लाइन ये भी बताता है कि आप जिस भी प्रोफेशन में हैं, जब तक ये प्रेशर लाइन आपके माइंड लाइन के ऊपर बना हुआ है, आप जैसी उम्मीद आपने अपने करियर से की है उस उम्मीद पर आपका करियर आपको जाता हुआ दिखता नहीं है या आप फाइनेंशियली उतने स्टेबल हो नहीं पाते हैं जब तक ये साइन आपकी माइंड लाइन के ऊपर बना रहता है। लेकिन जैसे ही माइंड लाइन आपकी एकदम स्मूथ पतली सी जाते हुए दिखाई दे, कोई डार्क, बहुत ज़्यादा डार्क ना हो या कोई कट ना हो, तो समझ जाना कि उस एज के बाद से आपकी लाइफ काफ़ी स्मूथ होने वाली है। यानी जैसा करियर आपको चाहिए था, या तो उस करियर का चुनाव आपने उस एज में जा कर के किया है, या फिर जिस करियर में आप हैं, जिस फील्ड का आपने चुनाव किया, उस उम्र में जा कर के आपको मनचाही तरक्की मिल रही है। आपकी हथेली में ये साइन बता रहा है कि जिस तरह की तरक्की की उम्मीद आपने अपने आप से की है, ये तरक्की आपको 2026 में मिलते हुए दिख रही है। यहाँ एक शिफ्ट आएगा, आ, हो सकता है आपका लोकेशन चेंज हो, ये भी दिख रहा है यहाँ पर। यदि किसी की हथेली में सर्टन अमाउंट पर जाकर के यूं इस तरह से आपकी लक लाइन दो भागों में बढ़ जाए, आ, बहुत पैसा होता है इनके पास, ओल्ड एज में तो काफ़ी ज़्यादा। आ, ये साइन यदि आपकी हथेली में है तो आप करोड़पति तो बनेंगे, इतना तो तय है, तो पैसा बहुत रहता है। वहीं सनलाइन पर यदि छोटा सा भी यव का साइन बन गया, जैसे कि आप इनकी सनलाइन को देख सकते हैं, एक छोटा सा यव का साइन बन रहा है, ये अच्छा नहीं होता है। ये कोर्ट कचहरी के मामले में आपको फंसाता है। ऐसे लोग जीवन में कभी ना कभी धोखाधड़ी के शिकार होते हैं। ये लोग गलती खुद नहीं करते हैं, लेकिन गलत इंसान पे भरोसा कर लेने के कारण मुसीबत में फंस जाते हैं। वहीं आप देख सकते हैं कि ये वाली सनलाइन ये जॉब को शो करती है और ये वाली सनलाइन ये जॉब को भी शो करती है और बिजनेस को भी शो करती है। लेकिन जो भी काम आप करने वाले हैं, विदेशी धरती से आपका संपर्क बनेगा, इसको बताता है, और विदेश के लोग आपको जानेंगे। तो हो सकता है आप ऐसी कंपनी में जाएं जहां आप जो विदेशी हो, फॉरेन की कोई कंपनी हो, उसको आप ज्वाइन करें, या फॉरेन में जाकर के आप सेटलमेंट लें। या मान लो आप बिजनेस भी कर रहे हैं तो आपके प्रोडक्ट की सेलिंग जितनी इंडिया में होती है या आपकी कंट्री में होती है, उससे ज़्यादा फॉरेन में हो, विदेश में हो। इस तरह से आप इसको देख सकते हैं।
यदि किसी की हथेली में हार्ट लाइन से निकलने वाली साइन इस तरह से सन माउंट की तरफ देख रही होती है, एक तो ओल्ड एज में अच्छी इनकम को शो करता है, दूसरा आपके बच्चे आपसे ज़्यादा काबिल होंगे इसको बताता है, आपसे ज़्यादा कामयाब होंगे इसको भी बताता है। यदि किसी की हथेली में इस तरह से नारिका रेखाओं की मदद से ये लूप बनता हुआ दिखाई दे, जो सन माउंट की तरफ या मून माउंट की तरफ देख रही है, इन लोगों का इंट्यूशन ऑन पॉइंट होता है। इनको भविष्य की घटनाओं का आभास होता है। अच्छा होना है वो भी इनको पता चल जाता है, बुरा होना है वो भी इनको पता चल जाता है, जरिया कुछ भी हो सकता है। अब ये इनके ऊपर डिपेंड करता है कि इनका, अ, इंट्यू जैसे ये कितना कनेक्ट कर पाए हैं ब्रह्मांड के साथ, प्रकृति के साथ ये जितना खुद को जोड़ पाएंगे, ये इंट्यूशन, अ, इनका उतना ही अच्छा होता चला जाएगा। तो ये बाय बर्थ है इनके साथ, यानी पिछले जन्म में ये काफ़ी सिद्ध पुरुष होंगे या कुछ भी, मतलब जेंडर वाइज हम यहाँ पे नहीं ले रहे, हम नॉलेज की बात कर रहे हैं। तो पास्ट लाइफ में इनका काम कुछ ऐसा होगा जहाँ भविष्य की घटनाओं को ये प्रिडिक्ट कर पाते होंगे, समथिंग इस तरह से, क्योंकि ये पास्ट लाइफ से कैरी करके इस लाइफ टाइम में लेकर के आए हैं। और आपकी हथेली को देख करके ऐसा लग भी रहा है कि आपका ध्यान मिस्टिकल साइंस की तरफ बहुत ज़्यादा होगा, रहस्यमय विद्याओं की तरफ आप खुद को खिंचा हुआ महसूस करेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि वो ज्ञान, वो नॉलेज आपको अपनी तरफ खींच रहा है। आपको रहस्यमयी, आ, किताबें पढ़ना अच्छा लगता होगा, आपको astrology बहुत अट्रैक्ट करती होगी, आपको palmistry अट्रैक्ट करती होगी। जो नॉर्मल इंसानों के समझ में ज्ञान नहीं आता है, उस ज्ञान के पीछे आप भागते हैं, आप ब्रह्मांड को समझना चाहेंगे। और ये आपके बर्थ नंबर से भी पता चलता है। यदि किसी भी व्यक्ति की, अ, बर्थ चा-, म, डेट ऑफ बर्थ में नंबर सेवन अगर आ गया तो, अ, एक तो ऐसे लोगों का बचपन बहुत अच्छा नहीं जाता है, स्ट्रगल काफ़ी ज़्यादा रहता है। अप टू थर्टी फाइव से फोर्टी स्ट्रगल ज़्यादा देखने को इनको मिलता है। और ये उम्र से अधिक आपको परिपक्व दिखेंगे, क्योंकि तजुर्बा काफ़ी लंबा होता है। भले इनकी उम्र पैंतीस साल की हो, चालीस साल की हो, पचास साल की हो, तजुर्बा इनको सौ साल का होता है। इतनी ही एज में इन्होंने पूरी दुनिया देख ली होती है, बहुत तरह के लोग इनके जीवन में आते हैं, इनको बहुत कुछ सिखा करके जाते हैं। और आपकी, आपका स्पिरिचुअल होना वो तय है, पास्ट लाइफ से ही लेकर के आए हैं आप, केतु से रूल हो रहे हैं आप, तो ऑब्वियस सी बात है कि स्पिरिचुअलिटी की तरफ आपका ध्यान जाना तय है। और जहाँ तक मुझे ऐसा लग रहा है कि आप, अ, धर्म कर्म पे खर्च भी करते हैं, जन कल्याण पे ऐसे लोग बहुत पैसा लगाते हैं। अ, आने वाले टाइम में, ये मेरा प्रेडिक्शन है, आने वाले टाइम में, अ, आप अपनी कमाई का एक प्रतिशत हिस्सा या तो अभी भी लगा रहे हैं या आगे आप लगाएंगे जन कल्याण पर। और वो ऐसे लोग, अ, जैसे स्पिरिचुअल गुरु होते हैं, उस राह पर, अ, चलना पसंद करते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर जो कि धर्म से जुड़े होते हैं, ऐसे लोगों का जन कल्याण से किसी न किसी रूप में जुड़ना तय होता है, वो भी ओल्ड एज में जाकर के, यंग एज में नहीं, ओल्ड एज में जाकर के। और आपका लाइफ का पाथ चेंज होता हुआ भी दिख रहा है इस एज में।
तो देखते हैं भविष्य के गर्भ में क्या छुपा है, लेकिन हाँ इतना तय है कि आप धर्म से जुड़ेंगे, आपका धर्म के प्रति आकर्षण बहुत ज़्यादा बढ़ेगा और जन कल्याण से जुड़ा काम आप करेंगे। ऐसे लोग मंदिर की स्थापना भी करते हैं। यदि इनकी कमाई बहुत ज़्यादा होती है तो मंदिर की स्थापना करना या मंदिर में जाकर के खूब सारा दान पुण्य करना, लोगों के लिए भोजन की व्यवस्था करवाना, इस तरह से लोग खर्च करते हैं। और कभी-कभी जब इनकी बोलने की कला बहुत अच्छी होती है तो बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं ये लोग, अमेजिंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होता है ना, लाइफ को का तजुर्बा इतना स्ट्रांग होता है कि कौन सी ऐसी परिस्थिति है जो इन्होंने नहीं झेली, ये वाली बात है। तो हर इंसान जो भी इनके पास अपनी समस्या लेकर के आता है, कहीं ना कहीं उस समस्या से ऑलरेडी जूझ चुके होते हैं, तो इनको पता होता है कि रास्ता क्या है उस समस्या से बाहर निकलने का। तो प्रॉब्लम सॉल्वर के तौर पर भी आप इनको देख सकते हैं। इस साइन की वजह से भी आ, कामयाबी आपको अर्ली एज में नहीं मिलती है, क्योंकि केतु जब आपको रूल करता है तो वो आपको कामयाबी से दूर रखता है अप टू थर्टी फाइव और फोर्टी। उसके बाद ही आप कामयाबी का मुंह देखते हैं, क्योंकि केतु आपको ज़िंदगी की सच्चाई बताता है, केतु आपको रियलिटी बताता है, केतु आपको बताता है कि ये दुनिया जहां आप आए हैं तो यहाँ सिर्फ आप अपने लिए नहीं आए हैं, आप पहले ज़िंदगी का तजुर्बा लीजिए और अपने ज्ञान से लोगों का भला कीजिए। तो ये है। ये मंगल की रेखा जिसे एंजल्स लाइन कहते हैं, ये हमारे पूर्वज होते हैं। यदि किसी की हथेली में ये साइन है तो आपके पूर्वज का साथ आपके, आपके साथ है, उनका आशीर्वाद आपके साथ है और हर समस्या में आपके ऊपर उनका आशीर्वाद बना रहेगा, एक कवच की तरह वो आपको प्रोटेक्ट करेंगे। ये लेकिन ये जो प्रोटेक्शन है ये काफ़ी दूर से किया जाता है। आपके पूर्वज आपकी रक्षा तो कर रहे हैं लेकिन काफ़ी दूर से कर रहे हैं, तो इसीलिए प्रॉब्लम आप तक आते आते ऐसा नहीं है कि ख़त्म हो जाएगी, प्रॉब्लम तो आपको फेस करना ही होगा। आ, आपके पूर्वजों का आशीर्वाद आपके साथ है तो वो प्रॉब्लम की जो फ्रीक्वेंसी है वो थर्टी परसेंट या से फोर्टी परसेंट कम होगी, बस सिक्सटी परसेंट मिनिमम आपको प्रॉब्लम वो झेलना होगा ही। अगर ये बहुत क्लोज होता तो बात कुछ और होती। फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि प्रॉब्लम आते आते नहीं आती है, यानी आपको लगता है कि ये प्रॉब्लम आने वाली है। जैसे कभी-कभी लोग कहते हैं ना कि पता नहीं मुझे ऐसा डर लग रहा है कि कहीं आ, आ, कहीं मतलब मुझे जेल ना जाना पड़ जाए, लोग बोलते हैं ऐसा करके और वो नहीं जाते। वो समस्या उनके दिमाग में तो रहती है लेकिन उनकी लाइफ में नहीं आती है वो। लेकिन इनके साथ क्या है कि प्रॉब्लम तो आएगी, उसको नहीं रोक सकते। आज एक और चीज़ क्या होती है, इस तरह की हथेली जिनकी भी होती है इनकी लाइफ में ना हर चीज़ बड़ी अनप्रेडिक्टेबल होती है। आ, कामयाबी भी अचानक से मिल जाएगी, अचानक से भाग्योदय होगा और अचानक से अच्छा हेल्थ की प्रॉब्लम ही ना बड़ी अजीब सी आती है इनकी लाइफ में, जैसे खुद आती है खुद चली जाती है। और इस तरह की हथेली जिनकी भी होती है इनकी लाइफ में मैक्सिमम जो हेल्थ की प्रॉब्लम आती है वो रेयर टाइप होती है, जहाँ मेडिकल साइंस में कुछ नया सीखने को मिलता है और ये प्रॉब्लम जनरेट होती है और फिर खुद ब खुद चली भी जाती है। जैसे जैसे किसी को अचानक से सुबह उठे सुनाई नहीं दिया, सुनाई देना बंद हो गया और फिर दो तीन दिन बाद एकदम ठीक हो गया सब कुछ, या एक मंथ के बाद सब ठीक हो गया। मतलब अचानक से कुछ अजीब सा होना जो आपने सुना भी नहीं कभी, जैसे मतलब कुछ भी अचानक होता है और खुद ठीक भी होता है, ऐसा नहीं है कि वो मतलब क्योर नहीं होगा। रेयर टाइप डिजीज़ आता है और वो खुद क्योर भी हो जाता है, ये वाली बात है।
यदि अंगूठा आपका इस तरह का हो, ऐसे लोगों को गुस्सा भी बहुत आता है, ज़िद्दी बहुत होते हैं। एक बार जो ठान लिया वो काम करना है। आप प्लानिंग आपकी सटीक बहुत ज़्यादा नहीं है, प्लानिंग में वीक है आप, इसीलिए कामयाबी जिस तरह की आपको मिलनी चाहिए थी वो अभी तक मिल नहीं पाई है। तो प्लानिंग बहुत अच्छी नहीं है और गुस्से में तो आप अपना आपा खो देते हैं, ये दिक्कत है। गुस्से में आकर के ना कोई फैसला घर पर आप लेना और ना ही ऑफिस, और हो सके जब गुस्सा आए तो चुप ही रहिए, क्योंकि उस वक्त आप जो भी बोलेंगे वो आप ही के खिलाफ जाएगा। और इस ज़िद्दी होने की वजह से क्या होता है कि एक बार अगर इन्होंने कुछ ठान लिया तो भले उसमें वक्त लगे, बस बट उस काम को ये करके ही मानते हैं। एंड uh, अंगूठा काफ़ी अच्छा है। दोस्तों की संख्या इनकी लिमिटेड होगी, बहुत ज़्यादा नहीं होगी। हाँ, ये किसी भी माहौल में ढल नहीं सकते। इनका ये जो कहते हैं ना ह्यूमन अडाप्टिव नेचर है ह्यूमन का, इनके अंदर वो वाला ये फॉर्मूला इनके ऊपर लागू नहीं होता है, ये किसी भी सिचुएशन में नहीं ढल सकते। यदि किसी की माइंड लाइन आपको जुपिटर से ही स्टार्ट होता हुआ दिखाई दे, ऐसे लोग कामयाबी के पीछे पागल होते हैं। इनको कामयाबी चाहिए, बस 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 कामयाबी चाहिए। इनको खुशी भी कामयाबी से ही मिलती है, इनको खुशी भी अपनी करियर से ही मिलती है। करियर में यदि सब कुछ अच्छा चल रहा है तो लाइफ एकदम स्मूथ इनको फील होती है। करियर में यदि थोड़ा भी अप डाउन आ गया तो फिर पर्सनल लाइफ भी थोड़ी बहुत डैमेज होनी स्टार्ट हो जाती है। तो करियर इनके लिए सब कुछ है। हाँ, इनके साथ थोड़ा क्या हुआ कि हाँ, स्टार्ट जुपिटर से हुआ, करियर इनके लिए इनकी प्रायोरिटी है, लेकिन क्या हुआ कि जब आपकी माइंड लाइन आपको स्पिरिचुअल बनाने लग जाती है तो वो एक जो पागलपन है अपने करियर को बिल्ड करने के पीछे वो थोड़ा कम हो जाता है, क्योंकि आप मटेरियलिस्टिक ज़्यादा स्टार्टिंग में तो होंगे, लेकिन धीरे धीरे करके वो मटेरियलिस्टिक आपका कम होता हुआ दिख रहा है। धीरे धीरे करके पैसा आप कमाएंगे, लेकिन उसको वो होता है ना जैसे पैसा कमाया और सब मुझे अपने पास ही रखना है, वो वाला नहीं होगा। कमाई आप अच्छी करने वाले हैं और अभी भी कर रहे हैं, लेकिन आगे चल करके बहुत अच्छी कमाई आपकी होगी, लेकिन आप खर्च बहुत करोगे, जन कल्याण पे बहुत खर्च करोगे, ये इसको बताता है। यानी पैसे को पकड़ करके नहीं रखते हैं। हार्टलाइन मैंने जैसे कहा कि स्टार्टिंग में अभी फ़िलहाल आप ठीक है, आप फैमिली को आप महत्व देते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन गुस्सा बहुत आता है और वर्क आपके लिए सब कुछ है, आपका करियर आपके लिए सब कुछ है। आपके जीवन में दुश्मनों की कमी नहीं है, बड़े शानदार दुश्मन आपने बनाए हुए हैं। एक तो बेहद करीबी या एक बार तो बड़ा सॉलिड वाला धोखा आपको मिला होगा, बहुत तगड़ा वाला धोखा मिलता है। आप किसी ऐसे इंसान पे ट्रस्ट करते हैं जो कि ट्रस्ट के लायक नहीं है और वहाँ जैसा भी नुकसान जाए वो आपको मेंटली और फाइनेंशियली दोनों तरह से प्रॉब्लम देता है। ये आपकी हथेली में है। और तीन ऐसे लोग हैं आपकी ज़िंदगी में जिनकी बस यही कामना रहती है कि मैं भले कुछ ना करूँ चलेगा, लेकिन उसका अच्छा नहीं होना चाहिए। आप बाद में जाकर के एक एज के बाद उनको भी पछतावा होता है कि उनके पीछे दिमाग लगा करके क्या किया मैंने, क्योंकि मेरी ज़िंदगी तो ना तो उनके अच्छे होने से बुरी होती और ना ही उनके बुरे होने से अच्छी होती है। वो बाद में जाकर के उनको पछतावा तो होता है। यदि आपके मर्क्यूरी के माउंट के ऊपर फिश का साइन बन रहा है तो ऐसे लोगों के अंदर कूटनीति बड़ी शानदार वाली होती है। ये लोग बहुत वो स्मार्ट बहुत होते हैं, स्ट्रीट स्मार्ट टाइप इंसान होते हैं। इनको ना अपने दुश्मनों से भी काम निकलवाना आता है।
आप आगे चल करके देखेंगे कि आपका कम्युनिकेशन कैसा है। फिलहाल वर्क प्लेस पर कमाल का कम्युनिकेशन है आपका और आप बहुत स्मार्ट हैं, मेंटली बहुत स्मार्ट हैं आप। आप वर्क प्लेस पर जब बात करना स्टार्ट करते होंगे तो आपके दुश्मन भी आपको सुनेंगे, इतनी पुख्ता बात करते हैं। और इनकी बात कर जब कभी-कभी ना आप देखना कुछ लोगों की अब नॉर्मल सी बात करेंगे, एकदम नॉर्मल सी, आपको पता है वो सारी बातें आपको पता है, लेकिन फिर भी आप उनको सुनना चाहेंगे, उनके बोलने का लहजा इतना अच्छा होता है, तो ये इनके अंदर फील होता है। इनको सुनने के लिए लोग, मतलब इनको सुनना लोग पसंद करते हैं, इतना अच्छा ये बोलते हैं। अब इनका कम्युनिकेशन स्किल पहले देख लेते हैं। कम्युनिकेशन स्किल आपका वर्क प्लेस पर तो बहुत अच्छा है, शानदार है इनफैक्ट, उस पर तो कोई डाउट की बात ही नहीं है। लोग बोलते भी होंगे कि आपकी बोलने की शैली बहुत अच्छी है, आपकी, उनको नहीं पता चलता होगा कि आपकी पकड़ आपके शब्दों पर कमज़ोर है, उनको नहीं पता चलता होगा। लेकिन घर के अंदर इसका जस्ट उल्टा है। घर के अंदर तो आप बोलने का कुछ बोल देते होंगे कुछ, कभी-कभी सही शब्दों का जब आप इस्तेमाल नहीं करते हैं तो मामला अब खिलाफ आपके ना होते हुए भी आपके खिलाफ हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम इन्होंने काफ़ी फेस की है फैमिली के अंदर। और गुस्से में चाहे आप ऑफिस में हो या घर के अंदर हो, जब बोलेंगे गलत ही बोलेंगे, इसका ध्यान रखिएगा। तो गुस्से में खास करके ऑफिस के अंदर ज़बान ना ही खोले तो ज़्यादा बेहतर। और जहाँ तक बात रही आपके, अ, अ, डिसिप्लिन की, तो बिल्कुल भी नहीं है। आप, आप, अ, कभी-कभी बहुत आलसी हो जाते हैं और उस आलस की वजह से अपॉर्चुनिटी आपके दरवाजे तक आते-आते रह जाती है। आ, आती भी है तो आप टाइम पे दरवाज़ा नहीं खोलते, तो आप अपॉर्चुनिटी को मिस करते हैं और मिस किया है आपने अपनी इस आलसपन के कारण। और ऐसे लोग सामान को सही जगह पे रखते नहीं हैं। मान लो इनको ऐसे मान करके चलना कि इनका कोई सोशल मीडिया अकाउंट है, उसका कोई पासवर्ड है, तो ये पासवर्ड बनाते हैं बट उसको लिख करके कहीं रखते नहीं है। तो जब चेंज करने का टाइम आता है तो ये खुद अपना पासवर्ड भी भूल जाते होंगे। तो कुछ इस तरह की प्रॉब्लम इनको फेस करनी होती है। और सामान को सही सही जगह पे रखते नहीं हैं और ठीक है, मतलब ये सारी दिक्कतें। अब तो आपकी एज काफ़ी ज़्यादा है तो मुझे नहीं लगता है कि ये प्रॉब्लम अब देगी, क्योंकि कोई भी साइड इफेक्ट देने वाली साइन आपकी हथेली में यदि है तो एक उम्र तक ही वो आपको साइड इफेक्ट देती है, उसके बाद थोड़ा उसका कम हो जाता है, नेगेटिविटी कम हो जाती है। लेकिन युवा यंग एज में आपने बहुत सी अपॉर्चुनिटी मिस की है, यंग एज में आपने आलस बहुत किया है, ये तो है। और ये वाली फिंगर आपकी काफ़ी बड़ी दिख रही है मुझे, जुपिटर की फिंगर। जुपिटर की फिंगर जब आपकी बड़ी होती है तो ऑब्वियसली बात है नॉलेज में, व्यवहारिक ज्ञान में आप आम, आम इंसान से ज़्यादा अच्छे होते हैं, लेकिन ये आपको घमंडी भी बनाता है। अब आपके साथ क्या है कि स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में क्योंकि माइंड लाइन आपकी आपको स्पिरिचुअल बनाते हुए दिख नहीं रही थी, तो घमंड तो बहुत होगा अपने ज्ञान का आपको। लेकिन बाद में जब इंसान धार्मिक हो जाता है तो सबसे पहले घमंड कम होता है, सबसे पहले अहम भावना कम हो जाती है। तो अब तो नहीं रहा हो, नहीं होगा आपके अंदर वो अहम भावना। लेकिन यदि अभी भी एक चीज़ आप फील करते होंगे, यदि आपकी बात कोई काट दे तो आपको बहुत बुरा लगता होगा, आपको मतलब ऐसे इंसान से नफरत हो जाती होगी कि इसकी इतनी हिम्मत कि मेरी बात काट दे, ये वाली फीलिंग आती है। तो ये है। और इनकी बात यदि कोई काट दे, अनसुना कर दे, तो इनको वो अपना दुश्मन नज़र आने लगता है। और ये कह देना कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, बहुत फ़र्क पड़ता है इनको। ये अपने आप को सही साबित करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, ये वाली बात होती है। और अगर मान लो कोई इंसान लगातार इनकी बात को काटे जा रहा है तो वो सामने वाले को साइड करने में भी देरी नहीं लगाते।
मनी मैनेजमेंट आपका ठीक है, बहुत अच्छा तो मैं नहीं कह सकती, ठीक है। आ, दूसरों पर बहुत ज़्यादा खर्च आप नहीं करते। खर्चीला कौन होता है जो दूसरों पे खर्च करे? हाँ, खुद पे आप कभी-कभी ज़्यादा खर्च कर देते होंगे, दूसरों पे कम करते हैं आप। जुपिटर के अमाउंट की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा है, शेप वाइज बहुत अच्छा है। आप फैमिली लाइफ आपकी अच्छी है, देखो बहुत बुरी तो फैमिली लाइफ आपकी नहीं है, क्योंकि जुपिटर का अमाउंट काफ़ी डेवलप है। यदि फैमिली लाइफ थोड़ी बहुत आपकी बुरी है तो वो इस वजह से क्योंकि जुपिटर का अमाउंट हल्का सा आपका सैटर्न की तरफ शिफ्ट कर गया है, ये ज़बान में कड़वाहट लेकर के आता है। और यदि एक ही बात आपसे दो या तीन बार पूछ ली जाए तो आपके बोलने का तरीका बड़ा अजीब सा होता है, सामने वाले को पसंद नहीं आता। जब आप सामने वाले को झिझक झिड़क के या या फिर मुंह बना के बात करें ना, तो सामने वाला ज़्यादा समय तक आपसे बात करना चाहता नहीं है। तो ये दिक्कत है आपके अंदर। तो इस वजह से आपका, आपके लाइफ पार्टनर और आपके बच्चे भी आपसे दूरी बना करके रखना पसंद करते हैं, ज़्यादा बात आपसे नहीं करना चाहते। और पर्सनल लाइफ ठीक है आपकी, हार्टलाइन पर बहुत ज़्यादा दबाव की स्थिति बनते हुए नहीं दिख रही है, ठीक है। मतलब ऐसी नहीं है कि दम घुट रहा है रिश्ते में, मतलब आजकल जैसे होता है ना कि थोड़ी बहुत लड़ाई झगड़े वही वही होंगे, कोई बहुत गड़बड़ वाला मामला नहीं दिख रहा। और दूसरों की प्रॉब्लम आपको ठीक ठाक समझ में आती है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा समझ में आती है, लेकिन समझ में आती है। दूसरों की प्रॉब्लम को आप थोड़ा बहुत फील कर सकते हैं और जिससे जैसे सामने वाले को उस प्रॉब्लम से बाहर निकलने का रास्ता भी आप अच्छा दिखा देते हैं। यदि किसी की हथेली में मर्क्यूरी और सन के बीच में कनेक्शन बनाने वाली कोई भी लाइन हो, चाहे वो हॉरिजॉन्टल हो, वर्टिकल हो या फिर ट्रायंगल के शेप में ही बन रहा हो, कनेक्शन बनाने वाली कोई भी साइन है, विदेशी धरती से संपर्क बनता है, विदेशी धरती के लोग आपके संपर्क में आते हैं और आपका आना जाना फॉरेन में लगा रहता है। विदेशी धरती से धन के आगमन के साइन के तौर पर भी आप इसको देख सकते हैं। लक लाइन आपकी स्टार्ट हुई है केतु से, राहु से। राहु से यदि लक लाइन आपकी स्टार्ट होती है, भाग्योदय इनका 28 के बाद ही होता है और बड़ा अनसर्टेन होता है इनका करियर। कभी बहुत कामयाबी, कभी बिल्कुल भी नहीं, कभी बहुत पैसा, कभी कम पैसा, मतलब वो आ, एक साल वाली जो ज़िंदगी होती है ना, एक आ, जैसे मानो इस मंथ में तीस हज़ार मिल रहा है, पचास हज़ार मिल रहा है, लाख मिल रहा है, तो अगले मंथ भी उतना ही मिलेगा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। किसी मंथ लाख हो तो किसी मंथ बिल्कुल भी नहीं। इस तरह की इनकम इनके लाइफ में बनी रहती है। और इसके साथ ही ऐसे लोगों की इनकम के ऊपर, ऐसे लोगों के जीवन के ऊपर इनके कर्मा का बड़ा असर रहता है, क्योंकि राहु या केतु या शनि यदि आपके आसपास है, आपके आपके बर्थ मंथ से जुड़ा है या आपकी हथेली में आपकी लक लाइन राहु केतु राहु से स्टार्ट हो रही है, तो इनके ऊपर, इनके इनके फाइनेंस के ऊपर खास करके आ, इनके कर्मा का बड़ा असर रहता है। जैसा कर्म आप करेंगे, आपका आपकी जो आर्थिक स्थिति है उसी हिसाब से आपको चलते हुए दिखाई देगी। तो आपको अपने कर्मा का बड़ा हिसाब किताब रखना है, किसी का बुरा मत करना कभी। मैंने कहा ना कि जब इंसान केतु से रूल होता है तो अचानक भाग्योदय होने की संभावना होती है या राहु से। यहाँ क्या है कि ये वाली साइन अचानक भाग्य में होने वाली परिवर्तन, अचानक मिलने वाली पब्लिसिटी, यानी आपकी ज़िंदगी में ऐसा पड़ाव आएगा जहाँ रातों रात आपकी ज़िंदगी या तो बदली होगी या बदलेगी, क्योंकि मुझे आपका पास्ट सही से नहीं पता। और यहाँ आपको Fame अच्छा मिलता है, यानी सूर्य और शनि की युति बन रही है यहाँ पर, एक जगह पे दोनों आपस में मिलते हुए दिख रहे हैं, तो Fame भी है और पैसा भी है, दोनों एक साथ आपकी ज़िंदगी में एंट्री लेते हुए दिख रहे हैं। और ये जो एंट्री है ये मुझे 2026 के बर्थ मंथ के बाद दिख रहा है, क्योंकि यहाँ आपकी ज़िंदगी में एक बड़ा शिफ्ट आ रहा है। यहाँ हो सकता है आप देश बदलें या किसी ऐसी कंपनी में जाएँ जहाँ बेनिफिट बहुत होगा आपको, और वो विदेशी कंपनी की होने की संभावना ज़्यादा मुझे लग रही है। यदि किसी के जुपिटर के माउंट के ऊपर आपको ट्रायंगल का साइन बनता हुआ दिखाई दे, काफ़ी बड़ा ट्रायंगल का साइन है, मैनेजिंग स्किल इनकी बहुत अच्छी होती है। यदि ये किसी, यदि ये बिजनेस कर रहे हैं और इनको कोई काम किसी से करवाना है, कोई प्रोजेक्ट है किसी को देना है, तो इनको पता है कि उस प्रोजेक्ट के लिए किस इंसान को मुझे चूज़ करना है और किस इंसान के अंदर कौन सी काबिलियत है। यदि किसी कंपनी में भी काम कर रहे हैं और इनको कोई प्रोजेक्ट दिया गया तो ये जो अपनी टीम बनाएंगे, मान लो इनके ऊपर डाल दिया गया कि आप अपनी टीम का चुनाव खुद करिए, तो वो बहुत परफेक्ट होगा। इनको पता है कि किस इंसान के अंदर काबिलियत कितनी है और इस, किसको कौन सा काम देना है। अगर आपको ये समझ में आ गया तो आपका कोई भी काम ज़्यादा समय तक आ, नहीं, ऐसे नहीं बोलना चाहिए, टिकता नहीं, ऐसे नहीं, जैसे कोई भी वर्क हो आ, आप किसी से भी बेहतर करके दिखाओगे और कम समय में आउटपुट आप अच्छा दोगे, ये मैं कहना चाह रही हूँ। तो ऐसा है इनके अंदर। और ये लोग रिश्तों को सहेज करके रखना चाहते हैं, हालात चाहे कुछ भी हो, ये सामंजस्य बनाने में यकीन रखते हैं, रिश्ता टूटे नहीं इसका ज़्यादा ख्याल रखते हैं। यदि किसी की भी हथेली में मंगल से आने वाली कोई भी लाइन आपको सैटर्न की तरफ जाता हुआ दिखाई दे तो एक अच्छा इसका रिजल्ट आता है, एक बुरा आता है। अच्छा क्या आता है, प्रॉपर्टी बहुत बनाते हैं लोग, बहुत ज़्यादा पैसा जितनी कमाई ये करते हैं उतना ही इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में करते हैं। इनको प्रॉपर्टी से बड़ा लगाव होता है, जैसे बड़ा घर, बहुत सी ज़मीनें। मान लो इनके पास ऑप्शन हो कि ये करोड़ों रुपए अपने बैंक में रखें या प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करें, तो ये प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करेंगे, इनका ये सपना होता है और ये पूरा भी होता है। ये बहुत प्रॉपर्टी बनाते हैं अपनी ज़िंदगी में। और दूसरा इसका साइड इफेक्ट ये है कि अनबन की स्थिति रहती है पार्टनर के साथ। मंगल से आने वाली रेखा यदि सैटर्न की तरफ चली गई तो पार्टनर से अनबन की स्थिति रहती है, कभी-कभी तलाक की नौबत भी आ जाती है। आपकी हथेली में क्या है कि आप सामंजस्य बिठा करके चलने वाले इंसान हैं, झगड़े होंगे, कभी-कभी हालात आपको ऐसा लगेगा कि हो सकता है बुरा जाए, लेकिन आप समझदारी से उस हालात को संभाल लेते होंगे। रिश्ता आप टूटता हुआ नहीं देख सकते और आप टूटने देंगे भी नहीं। या एक और चीज़ क्या है कि अगर केतु से आने वाली कोई भी धन रेखा आकर के एक सर्टेन एज पर आपकी लाइफलाइन से अटैच हो जाए और उसके कुछ वक्त के बाद लाइफलाइन से यूँ इस तरह से लक लाइन निकले, इसका क्या मतलब होता है कि आप करियर में अच्छा कर रहे हैं, ठीक है, अचानक से पारिवारिक जिम्मेदारियों की वजह से या तो आपने उस फील्ड को छोड़ा या कुछ ऐसा हुआ जहां आपको ये फील हो रहा है कि काश मेरी फैमिली में वो हालात नहीं आए होते तो मैं आज करियर में कुछ अलग ही कर रहा होता। कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड आपके दिमाग में चल रहा होता है कि आपकी तरक्की में जो रोड़ा है वो आपकी फैमिली बनी है। और कुछ वक्त तक आपकी हथेली में मुझे 10 साल का समय ऐसा लग रहा है जहां आपने स्टक फील किया होगा अपनी फैमिली की वजह से। और लाइफलाइन से जब आपकी लक लाइन निकलती है, आपकी हथेली में दो लक लाइन है, एक लाइफलाइन से निकल रही है, तो ये लक लाइन बताती है कि आप अपनी मेहनत से अपनी किस्मत को बनाते हैं। ऐसे लोग राजा भी होते हैं, रंक भी होते हैं। पूरी तरह से आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको राजा बनना है या आपको रंक बनना है। और ऐसे लोगों को जितनी मेहनत ये करते हैं, मशक्क़त मतलब मजदूरी वाला काम नहीं, दिमाग वाला। यदि आप दिमाग से ज़्यादा मेहनत करोगे तो बहुत कामयाबी हासिल करोगे। यदि मजदूरी, क्योंकि दोनों काम आप परफेक्ट पाओगे अपने आप को। इनका शारीरिक जो संरचना होती है वो इतनी स्ट्रांग होती है कि मजदूरी भी बहुत अच्छा कर लेंगे ये। लेकिन अगर आपको राजा बनना है तो दिमाग से काम करिएगा, क्योंकि आपकी हथेली में दोनों चीज़ें हैं। और ऐसे लोगों के साथ एक और दिक्कत क्या होती है ना, दिमाग लगाने में भी आलस आता है इनको। आप मतलब मैं इनसे बात करूंगी, बड़ा आलस आता है, ज़्यादा दिमाग लगाना भी पसंद नहीं। जुपिटर के माउंट पर बनने वाला स्क्वायर का साइन एक तो आपके रिश्तों को प्रोटेक्ट करता है, और जितना स्क्वायर का साइन होगा उतनी प्रॉपर्टी आप बनाएंगे, इसको आप इस तौर पर भी देख सकते हैं। सन माउंट आपका काफ़ी अच्छा है। ये ट्रायंगल का साइन अचानक होने वाली भाग्योदय को शो करता है। ऐसे लोगों की लॉटरी लगती है या ऐसे लोग मान लो कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं और अचानक से उनकी बिजनेस को ग्रोथ बहुत ज़्यादा मिल जाना, इसको भी बताता है। और आपकी हथेली में सन माउंट पर यदि मैं बात करूं तो कंप्लीट ट्रायंगल का साइन मुझे एक भी दिखाई नहीं दे रहा है। वैसे जितना बड़ा ट्रायंगल का साइन आपके सन माउंट पर होता है, आपको तरक्की उतनी ही बड़ी देता है। फिलहाल अगर मैं देखूं तो एक ये साइन है, बट ये कंप्लीट मुझे दिख नहीं रहा है। ये साइन अगर कंप्लीट है, आप एक काम करना, सन माउंट का क्लोज पिक मुझे देना, मैं देखना चाहूँगी। मुझे ये साइन लग तो रहा है बट मैं श्योर नहीं हूँ। तो ये मध्यम से ज़्यादा सफल आपको बनाता है। एक क्लोज पिक चाहिए मुझे सन माउंट का, बस। इम्यूनिटी आपकी ठीक है, ना बहुत अच्छी है ना बहुत बुरी है, ठीक है। गुस्सा बहुत आता है। लग्जीरियस लाइफ आपको पसंद है, एडिक्शन नहीं है, उसके बिना भी कभी कभार रह लेंगे। ज़िंदगी में एक फ़ैसला जो भी आपने लिया होगा उसका पछतावा आपको पूरी ज़िंदगी रहेगा। एक कोई फ़ैसला रहता है इंसान को जब मून माउंट वीनस की तरफ शिफ्ट हो जाता है। इसके साथ ही बाहरी लोगों की मदद बहुत मिलेगी आपको। यदि आप अपने स्टेट से बाहर जाकर के जॉब करें तो वहाँ का माहौल आपके सपोर्ट में होगा। कंट्री से बाहर जाकर के जॉब करें तो वहाँ का माहौल और भी ज़्यादा आपके सपोर्ट में होगा। और यदि आप बिज़नेस कुछ ऐसा करते हैं जहाँ अदर स्टेट के लोग आपसे आपके प्रोडक्ट को परचेज़ करें या अदर कंट्री के लोग आपके प्रोडक्ट को परचेज़ करें, तो आप देखना कि आपके स्टेट से ज़्यादा अदर स्टेट के लोग आपके प्रोडक्ट को पसंद करेंगे और उससे भी ज़्यादा कंट्री अदर कंट्री के लोग आपके प्रोडक्ट को पसंद करेंगे। तो इस तरह से बाहरी लोगों की मदद आपको बहुत मिलेगी। यदि एनर्जी की बात की जाए तो भरपूर है, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हैं आप। यदि आप घंट मतलब बारह घंटे पंद्रह घंटे भी काम करें तो आपको वर्क करने की वजह से हेल्थ इश्यूज कभी नहीं आएंगे। इसके अलावा एक बात क्या है कि आप अपनी मन की बात को मन में ही रखना पसंद करते हैं, ये एक चीज़ है।
आपके मन को पढ़ पाना किसी के लिए भी बहुत मुश्किल है, बड़े अनप्रिडिक्टेबल सब बिहेवियर है आपका, तो इस वजह से भी थोड़ी बहुत बहुत ज़्यादा दिक्कत आपकी पर्सनल लाइफ में नहीं है। ऐसी नौबत नहीं है कि आपका दम घुट रहा है। लाइफ पार्टनर आपको बहुत पसंद करती हैं, वो आपको बहुत मतलब अपने आप से ज़्यादा आपको पसंद करती हैं, ये बात भी तय है। अगर आपकी पर्सनल लाइफ में थोड़े बहुत इश्यूज़ हैं तो वो हल्का सा उनका डोमिनेटिंग नेचर और आपका गलत खुद को आ, आ, मतलब आपकी बात को कोई काट दे, मतलब थोड़ा सा अहम भाव आपके अंदर जो है उसकी वजह से है, अदरवाइज़ पर्सनल लाइफ आपकी बहुत अच्छी है। मैंने आपसे कहा कि पास्ट लाइफ में आप सदगुरु टाइप थे, जिसकी वजह से वो आप कैरी करके सेज में लेकर के आए हो। भगवान के प्रति आपकी आस्था बहुत ज़्यादा थी, आपको ईश्वर के होने का एहसास होता था, तो ये शक्तियाँ आप बाय बर्थ लेकर के आए हैं, जहाँ आपको भविष्य में होने वाली घटनाओं का आभास होता है। इसके अलावा भी आपकी डेथ उस एज में, अर्ली एज में हुई थी, ये भी है आपके हथेली में साइन, यानी आप पूरी कंप्लीट लाइफ नहीं जी पाए थे। मैक्सिमम आपकी जो एज है पास्ट लाइफ में वो forty to forty, forty to fifty के बीच में थी, उसी भी मतलब आपकी डेथ बहुत अर्ली एज में हुई थी। एंड कम्युनिकेशन आपका बहुत वीक था, आप स्पिरिचुअल थे, आप स्पिरिचुअल गुरु बनने की क्षमता रखते थे, आपके अंदर ज्ञान बहुत था, लेकिन कम्युनिकेशन आपका वीक होने की वजह से उसको आप अपना प्रोफेशन सही से नहीं बना पाए, जिसका फ़ायदा आपको इस एज में मिला है और बहुत मिलेगा, क्योंकि जब आप पास्ट लाइफ में बहुत अच्छा कर्मा करते हैं उसका फल आपको नहीं मिल पाता है, तो वो आप इस लाइफ टाइम में लेकर के आते हैं। कहीं ना कहीं इस तरह की जब हथेली होती है तो ऐसे लोगों के मन में ना सुसाइड करने के थॉट बहुत ज़्यादा आते हैं वो पास्ट लाइफ में, तो हो सकता है डेथ का रीज़न सुसाइड रहा हो, तो इसीलिए थोड़ा बहुत स्ट्रगल आपने स्टार्टिंग में झेला है, रुकावटें आपने देखी है, अदरवाइज़ नहीं देखने को मिलती, क्योंकि जब क्योंकि सुसाइड सबसे बड़ा पाप है, कमी जब आप कोई करता है तो सबसे बड़ा पाप यही है, तो उसका वो कैरी करके तो आप लाएंगे इस लाइफ टाइम में, तो इसीलिए थोड़ा बहुत स्ट्रगल आपने देखा है। एक चीज़ और बता दें कि अभी भी जब भी ज़िंदगी में कभी ना कभी, क्योंकि पास्ट लाइफ का कर्मा काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इम्पैक्टफुल है आपकी लाइफ के ऊपर, तो कहीं ना कहीं ज़िंदगी में कभी ना कभी ये जो सुसाइड करने वाला थॉट है ये आया होगा, एक बार तो आया होगा, क्योंकि हथेली काफ़ी पावरफुल है पास्ट लाइफ की भी। गुस्सा, एक्सट्रीम गुस्सा, इतना गुस्सा भरा हुआ था आपके अंदर कि मैं बता नहीं सकती। ये आपके लिए भी हार्मफुल था और आपके आसपास के लोगों के लिए हार्मफुल था। ऐसे लोग किसी को ख़त्म भी कर सकते हैं जब इनको गुस्सा आता है। तो पास्ट लाइफ का कर्मा लॉजिकली देखा जाए तो हाँ, भगवान के प्रति आस्था, भगवान के होने का ऐसा सब कुछ है, लेकिन गुस्से की वजह से आपने सब कुछ खोया होगा, खुद को भी, ये है। तो इस लाइफ टाइम में वो गुस्सा आपके लिए जहर बन जाएगा, तो प्लीज़ उसको कंट्रोल करना, क्योंकि पास्ट लाइफ में भी आपने खोया है सब कुछ उसी वजह से। 2026 के बर्थ मंथ के करीब आपकी लाइफ में बड़ा शिफ्ट आएगा, तो सबसे अच्छा साल होगा 2026 आपके लिए, बहुत अच्छा साल है, बड़ा शिफ्ट है, नई ज़िंदगी में आप यहाँ पे एंट्री लेते हुए दिख रहे हैं। बात की जाए टू टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव की, तो 2025 कंप्लीट अप्स एंड डाउन में बीतता हुआ दिख रहा है। 24, 25, यहाँ क्या है कि जब 24 से 25 तक आप पहुँचेंगे तो हाँ ठीक है कि 24 में एक अच्छा हल्का सा हल्का सा बेहतर हुआ, अभी फ़िलहाल जिसका जिक्र मैंने आपको बताया था पहले, हल्का सा बेहतर हुआ ज़िंदगी। और यहाँ क्या है कि थोड़ा सा ना आपको हेल्थ का प्रॉब्लम आ सकता है। कंप्लीट 2000 अभी से लेकर के, अभी का जो टाइम बचा है अभी से लेकर के कंप्लीट 2025 थोड़ा बहुत हेल्थ का प्रॉब्लम रहेगा। अभी भी थोड़ा बहुत इनिशिएट होता हुआ आपको लगेगा कि हेल्थ का कुछ दिक्कत आ रहा है। जैसे क्या क्या हेल्थ का प्रॉब्लम आ सकता है, तो जहाँ तक आपकी हथेली बता रही है तो ये हो सकता है आप पेट से रिलेटेड दिक्कतें आ सकती हैं, ठीक है, डाइजेशन से जुड़ा हुआ प्रॉब्लम आ सकता है, बीपी से जुड़ा प्रॉब्लम आ सकता है, शुगर लेवल से जुड़ा प्रॉब्लम भी आ सकता है। तो कुछ इस तरह की दिक्कतें आते हुए दिख रही हैं। हाँ, अभी से लेकर के एक मिनट, 2025 के बर्थ मंथ के करीब आपको एक खुशी मिलेगी। हो सकता है आप करियर में या कुछ अच्छा हो जाए, आपको एक खुशी मिलते हुए दिख रही है, लेकिन बहुत अच्छा होता हुआ नहीं दिख रहा है। ऐसा नहीं दिख रहा है कि एकदम से ज़िंदगी बदल रही है। हाँ, बहुत अच्छा कब होगा? जब 2026 में आप एंट्री लेंगे या 2025 के अक्टूबर के बाद से, वहाँ से ज़िंदगी काफ़ी स्मूथ आपकी दिख रही है। 2026 आपका बहुत अच्छा जाएगा, यहाँ से हेल्थ इश्यूज बिल्कुल भी नहीं है। 2027 भी आपका बहुत अच्छा जा रहा है। हाँ, फिलहाल अभी का जो टाइम है थोड़ा बहुत हेल्थ इश्यूज, थोड़ी बहुत दिक्कतें बनी रहने वाली हैं। वो फैमिली के हेल्थ को लेकर के भी हो सकती है, फैमिली में किसी मेंबर की हेल्थ को लेकर के हो सकती है, या खुद आपके हेल्थ को लेकर के हो सकती है। बाकी अभी 2025 के बर्थ मंथ से पहले आपको कोई खुशी मिलते हुए दिख रही है और 2026 के बर्थ मंथ के करीब हो सकता है 2025 का लास्ट, क्योंकि बर्थ मंथ आपका एकदम से अर्ली में आ रहा है, साल के स्टार्टिंग में ही है, तो ये एंड भी हो सकता है 2025 के या 2026 का स्टार्टिंग। वहाँ पर आपको बड़ी खुशी मिलेगी, बड़ा शिफ्ट है, या जॉब चेंज हो रहा है, करियर में चेंज आ रहा है, अच्छा चेंज है, करियर वाइज आप अच्छा करोगे, ठीक ठाक करते दिख रहे हैं। हाँ, हेल्थ का दिक्कत आ रहा है, बस इतना ही है। बाकी हेल्थ से जुड़ी रेमेडीज़ यदि आपको चाहिए तो बताइएगा, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। फिलहाल आप ये एनालिसिस वीडियो देखिए, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कोई सवाल का जवाब आपको इस एनालिसिस वीडियो के दौरान नहीं मिला है, तब आप अपने सवाल भेजिए व्हाट्सएप पर। टेक केयर, बाय।